दूस्तो यूट्यूब पर शैतानों की कोई कमी नहीं है और ये लोग कई बार ऐसे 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 एक्सपेरिमेंट्स कर देते हैं जो कि मतलब next level होते हैं तो आज आपको बताने जा रहा हूँ ऐसे ऐसे ऐक्सपेरिमेंट्स को जो कि आपको चौका करके रख देंगे तो जादा समय ना गवाते हुए जल्दी से इस वीडियो को आईए देखते हैं दूस्तो इस वीडियो को ब्यूसी ब्रेन नाम के चैनल के द्वारा फिल्म आया गया है जिसमें शक्स ने पहले बहुत महनत करके लगभग दो लाख माचिस की तीलियों से एक घर बनाया और फिर उसमें चिकन को रखकर आग लगा दी फिर चिकन का जो हुआ अब वो आप खोद ही देखो भाई यो हीट लेवल देख रहे हो चिकन की डेट बोडी पाँच मिनिट में तंदूरी चिकन बन गई बाई यो दिवाली में ये साप की गोली तो हम में से सब ही ने जलाई होगी पर दोस्तों क्या हो अगर हम एक साथ एक हजार से भी जादा साप की गोलीयों को या फिर स्नेक बॉंब्स को एक सांथ रख कर जला दें हमर इंडिया के क्रेजी XYZ नाम के काफी पॉपिलर चैनल ने कुछ ऐसा ही किया है मैं तो सोच रहा था एना कॉंडा निकलेगा ये तो जले टायर जैसा कुछ बन गया दूस्तो क्या आप जानते हो कि जो कार के विंडो ग्लास हतोड़े मानने से तक नहीं तूटते वो गाड़ियों के स्पार्क प्लग की कवरिंग के इस प्लास्टिक से टच होते ही तूट जाते है जी हाँ विश्वास नहीं होता ना पर ये एकदम सच है जरा आप ही देखो कैसे दोस्तों इस सब के पीछे विज्ञान का एक काफी इजी सा कॉंसेप्ट है पर जो नतीजा है वो एकदम चौका देने वाला है पर प्लीज अब आप ऐसा किसी की गाड़ी पर ट्राय नहीं करना क्योंकि कार के ये ग्लासिस काफी महंगे आते हैं दोस्तों ये बात तो आपने मेरे वीडियो में सुनी ही होगी कि कई साप ऐसे होते हैं जो कि आपकी कुछ मिंटों में ही जान ले सकते हैं पर क्या आप जानते हो क्यों? सिंपल सा जवाब है कि स्नेक का वेनम हमारे खून में क्लोटिंग कर देता है पर तब खून कैसा बन जाता है ये देखकर आप हैरान रह जाओगे दोस्तो यहाँ आप आसानी से देख सकते हो कि जो लिक्विड खून है वो क्लोट होकर कैसा जैली जैसा बन गया है ऐसा ही कुछ हमारे शरीर में होता है दोस्तो कोक और मेंटोस को आपस में मिक्स करके हैं के होने वाले रियक्शन को तो आपने यूट्यूब पर देख ही होगा पर रॉशियन्स इस चीज़ को एक अलग लेवल पर ले जा चुके हैं बाईयो इन्हों ने जब 1000 लीटर कोका कोला को मेंटोस से मिक्स किया दोस्तो ये तने जादा प्रेशर से बाहर निकला था कि अगर यहाँ पर कोई होता तो वो उच्छल जाता दोस्तो कि आप जानते हो कि इसराइल के जेरुसालिम के नस्दीक एक डेड सी नाम की जगह है अब है तो ये भी एक समुंदर जैसी लेक पर यहाँ पर कोई नहीं डूपता जी हाँ दरसल यहाँ पानी में साल्ट का कंसंट्रेशन इतना जादा होता है कि आप उसमें कितना भी कुछ कर लो डू भी नहीं सकते हो तो कुछ ऐसा ही एक्सपेरिमेंट किया हमारे इंडियन यूट्यूब चैनल मिस्टर इंडियन हैकर ने और जो नतीजा मिलाओ से देखकर आप भी जोग जाओगे आप देख सकते हैं कि वेसे नॉर्मली जब अपन तेरते हैं ना तो अपन जो हाथ पे चलाने पढ़ते हैं और अपन बात नहीं कर सकते कि साथ साथ है ना सास भी लेनी पढ़ते हैं आप देख सकते कि देख सकते कि देख सी के अंतर मैं बात भी कर पा रहा हूँ और मैं हाथ पेर भी नहीं ला रहा हूँ जिसका चीदा चीदा मतलब यह है कि अगर आपको भी तेड़ा नहीं आता है तो आप डेड़ सी के अदर नहीं डूबोगे जैसे कि मैं नहीं डूब रहा हूँ नमबर चार पावर ओफ 60,000 PSI वाटर जाएट दोस्तो कि आप जानते हो कि अगर आप पानी की धार को 60,000 PSI जितने प्रेशर से किसी भी चीज़ पर मारोगे तो वो चीज़ कितनी भी स्ट्रॉंग हो कट जाएगी अब सुनने में तो ये भले ही बहुत कन्फूज़िंग सा लग रहा है पर जो आप सामने देख रहे हो ये उसी का प्रूफ है दोस्तो इस टेकनीक से हीरो को तक काटा जाता है भाईव इस टेकनीक को वाटर जैट कटिंग के नाम से भी जाना जाता है और ये मोटे मोटे बुलेट प्रूफ ग्लासिस से लेकर हर चीज़ को परफेक्टली काड सकती है तो सुब बिसिकली कार बूम नाम का एक चैनल है जो की महंगी महंगी जर्मन कार्स के साथ भी एक्सपेरिमेंट्स करने से नहीं चूपता ऐसे ही इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें सबसे पहले इन्होंने 20 गदो को एक की उपर एक बिचाया और उपर एक मरसेडीज कार को 120 फीट से गिरा दिया नतीजा कार को जादा कुछ नहीं हुआ और ठीक उसी के बाद इन्होंने एक BMW के उपर मरसेडीज को खड़ा करकर जब गिराया तब हुआ कुछ ऐसा दोस्तो इसे instant ice नाम के experiment के नाम से भी जाना जाता है जिसमें mineral water को freezer में रख कर उसे freezing point तक जमाया जाता है और पानी के जम जाने से पहले ही उसे निकाल लिया जाता है फिर जैसे ही उसे hit किया जाता है पानी आखों के सामने जमने लग जाता है झाल झाल दोस्तो लावा एक ऐसी शामत का दूसरा नाम है जिसमें इसके रास्ते में जो कुछ भी आता है वो जलकर राख हो जाता है तो क्या होगा अगर हम किसी मेंड़क को लावा में डाल दें? मिस्टर ट्रम्प नाम के इस चैनल ने कुछ ऐसा ही किया जरा आप देखो भाईयो मरे हुए मेंड़क की बॉड़ी पूरी तरह से जलकर खाक हो गई तो दोस्तों इसी के साथ ये था Wanted वीडियोज का एक एपिसोड उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो काफी पसंद आई होगा पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कर देना और मैं मिलता हूँ आपको अगले एपिसोड में और तब तक के लिए जाए हिंद वन्दे मात्रम